दोस्तों बॉलिवुट की गलियारों से कब कैसी खबर सामने आ जाए इसका कुछ पता नहीं होता। कल बॉलिवुट आक्टरस दिया मिर्जा ने अपनी भतीजी के निधन की खबर को सोशल मीडिया पर शेर किया। दिया मिर्जा की भतीजी की सड़क दुरगटना में मौत हो गई है। इस बारे में खुद दिया मिर्जा ने सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हुए अपने फ्रैंस को जानकारी थी। रिपोर्ट्स की माने तो उनकी भतीजी तानिया काकड़े कनिधन कार एकसिडेंट के दौरान हुआ। बताया जा रहा है कि वो अपने दोस्तों के साथ हैदरबाद के राजीव गांधी एरपोर्ट से घर की तरफ जा रही थी। इसी दौरान उनकी कार का एकसिडेंट अर उनकी मौके पर ही मोत हो गई। इस ख़बर से ना सिर्फ तानिया का परिवार बल्के बॉलिवूट के सितारे भी काफी दुखी है। दिया मिर्जा ने जो पोस्ट शेयर की थी उसमें उन्होंने अपनी भतीजी तानिया काकड़े के बारे में बताया था। दिया इसके साथ ही उन्होंने एक emotional note भी लिखा है उन्होंने लिखा कि मुझे याद है कि मुंबई में मेरे घर में किस तरीकी सी दिया मासी की चीक पोकार करते हुए तानिया मुझसे मिलने आती थी वो अपने साथ एक मासुमित लेकर आई थी जो कभी कभी गलत हो सकती थी एक हसी जो कि बहुत जादा positive थी तानिया का एक बिल्कुली अलग तरीकी का प्यार था जिसे में हमीशा अपने दिल में रखूंगी इसके साथ ही दिया मिर्जा ने लिखा कि तानिया काकड़े बिल्कुल उनकी अपनी बेटी की तरह थी तानिया काकड़े को बहुत जादा प्यार करती थी दिया मिर्जा यही वजा है कि तानिया के जाने के बाद दिया मिर्जा बुरे तरीके से टूट गई हैं और इस गम से खुट को निकाल नहीं पा रही हैं। दयामिर्जा के कितना जाधा करीब थी ये तो आपको पोश्ट से पता चल ही गया होगा दयामिर्जा ने ये जानकारी जब फैंस के साथ शेयर की तब किसी के लीभी यकीन करपाना काफे मुश्किल था दयामिर्जा के इस पोस्ट पर दिया मिर्जा को अपनी इंस्प्रेशन मानती हैं उन्होंने बताया कि हम अपनी लाइफ की सभी मजबूत महिलाओ मेरी मा, मेरी नानी, मेरी अम्मा, दीपा, दादी और मेरी मा सी दिया मिर्जा को देख कर और सीखते हुए बड़ी हुए दिया की पोस्टर पर बॉलिवुट सेलिब्स भी उन्हें संत्वना देते नजर आ रहे है